Hello guys welcome back to my channel. So guys आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए एक और स्पेशल वीडियो लेकर आऊं। गाइस आप देख सकते हैं आज मेरे सामने यहाँ पर रखा बहुत ही बड़ा RED Colour का toycollection. जी हाँ गाइस, आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा बहुत सारे डिफरेंट टाइप के बहुत ही ज्यादा मजेदार majedar Red Colour के toys. आप देख सकते हैं पूरी स्क्रीन भरी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आयरन मैन है, यहाँ पर स्पाइडरमैन है, यहाँ पर आयरन मैन वाला फेस मास्क है, यहाँ पर एक मेरे पास बबल मशीन गन रखी हुई है, यहाँ पर ज्योमेट्री बॉक्स है, यहाँ पर बहुत प्यारी प्यारी वॉचेज है, वीडियो गेम है, यहाँ पर पेंसिल शार्पनर इरेजर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं Popit वाला एक टॉय है, यहाँ पर Stationery सेट है, यहाँ पर एक बड़ी सी पेंसिल रखी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक प्यारा सा रिमोट कंट्रोल वाला हेलीकॉप्टर रखा है, और यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा Car Launcher Set रखा हुआ है। और आज मैं आपको ये भी दिखाने वाला हूं गाइस, ये देखो ये स्पाइडरमैन वाला टाइप का बहुत ही अमेजिंग सेट टॉय है जो कि सूटा टॉय है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। इतने सारे टॉय में से अगर आपको एक भी टॉय चाहिए उसका नाम मुझे कमेंट में बताना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। तो वन बाय वन दिखाऊंगा, वीडियो का बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। सो गाइस सबसे पहला आइटम हमारे पास है गाइस, ये देखो एक बहुत ही प्यारी RED Colour की डाई कास्ट मेटल कार। यहां से हम इसको ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो इसके गेट ओपन हो जाते हैं, है ना। साइड से आप देख सकते हैं कैसी दिखाई दे रही है, इसके टायर्स का डिजाइन देखो, है ना। और पुश बैक करने पे गाड़ी चलती है, मैं आपको दिखाऊंगा इसको चला के, और कुछ ऐसी ये दिखाई देती है, है ना। दो सौ रुपए इसका प्राइस है, टू हंड्रेड रुपीज के हिसाब से इसका डिजाइन देखो। मेटल की कार है, सालों साल यूज करोगे तो भी खराब नहीं होगी। यहाँ पे इसके अंदर प्रॉपर सीट, स्टीयरिंग वगैरह सब कुछ बना हुआ है, जैसे कि नॉर्मल कार के अंदर होता है। इसके गेट्स को मैं बंद कर लेता हूं। अगर आप इसको चलाना चाहे तो आपको इसको फर्श पे रखना है, पीछे की तरफ खींचना है। और गाइस ये देखो पुश बैक करने पे ये चलती है गाइस, ये देखो, है ना, बहुत ज्यादा स्पीड में चलती है, यही मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो, है ना, बहुत ज्यादा स्पीड में चलेगी अगर इसको फर्श पे चलाओगे। और देखने में कितनी ज्यादा अमेजिंग लग रही है ये आप मुझे कमेंट में बताना। और गाइस ये ना किस कार की कॉपी है ये भी आप मुझे कमेंट में जरूर बताना, है ना। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास है स्पाइडरमैन वाला एक प्यारा सा geometry box, full plastic quality में आता है। यहाँ पर देखो स्पाइडरमैन की आईज कैसे चेंज होती है गाइस, ये देखो, है ना। यहाँ पे लिखा है मार्वल स्पाइडरमैन और कुछ ऐसा ये दिखाई देता है। यहां से ओपन करूंगा तो गाइस ये देखो यहाँ पर ट्रे लगी है, इसके अंदर आप यहाँ पे काफी सारा सामान रख सकते हैं। और नीचे से ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो यहाँ पर भी आप सामान रख सकते हैं। इसके अंदर में स्पाइडरमैन वाला एक प्यारा सा स्केल भी देखने मिलता है। यहाँ पे टाइम टेबल के लिए शेड्यूल वाला कार्ड देखने मिलता है। ये ज्योमेट्री बॉक्स मुझे क्यों पसंद है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि इसके ऊपर स्पाइडरमैन का पैटर्न बना हुआ है जो कि देखने में काफी अमेजिंग लग रहा है। ये देखो, है ना। और स्पाइडरमैन की आईज चेंज होती हैं अगर हम इसको घुमाते हैं। अगर आपको स्पाइडरमैन मूवी थोड़ी भी पसंद है तो ये चीज आपको जरूर ट्राई करनी चाहिए। और हमारे पास यहाँ पे सुपरमैन वाला भी आइटम है गाइस, ये देखो हमारे पास है सुपरमैन वाला एक प्यारा सा पाउच, मेटल क्वालिटी में आता है। यहाँ पे सुपरमैन का लोगो है, यहाँ पर भी सुपरमैन का लोगो है, और यहाँ से आप इसको ऐसे पकड़ के घुमा सकते हैं, है, लटका सकते हैं, कहीं भी ले जा सकते हैं। और इसके अंदर आप छोटे साइज की चीजें रख सकते हैं। देखो यहां से मैंने इसको ओपन किया तो गाइस ये देखो यहां पर आप इसके अंदर सामान रख सकते हैं, छोटे छोटे साइज की चीजें, या फिर आप इसके अंदर कॉइन वगैरह, नोट वगैरह, पैसे वगैरह रख सकते हैं, है ना। सुपरमैन वाले डिजाइन में कितना अमेजिंग लग रहा है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। और इसका प्राइस है पचास रुपए, है ना। RED Colour का सुपरमैन वाला प्यारा सा पाउच जो कि मेटल क्वालिटी में आता है। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास एक प्यारी सी RED Colour की Lazer light जो कि मुझे मिली है फिफ्टी रुपीज में, है ना। ये देखो यहाँ पे इसके ऊपर हुक लगा हुआ है, यहां से इसको अपनी पैंट में लटका सकते हैं।
और यहाँ पे इसके ऊपर दो बटन है और दोनों बटन अलग अलग तरीके से वर्क करते हैं। पहला वाला बटन दबाओगे तो गाइस ये देखो, ये नॉर्मल Lazer light की तरह वर्क करता है, जो कि आप देख सकते हैं स्क्रीन में। ये देखो, ये नॉर्मल Lazer light की तरह वर्क करता है, इसको मैं चला रहा हूं अपने हाथ पे। लेकिन अगर पीछे वाला बटन दबाएं तो इसके अंदर तीन चार मोड होते हैं। देखो, एक बार दबाए तो ब्लू लाइट जली है, दूसरी बार दबाए तो रेड लाइट जली है, और तीसरी बार दबाए तो लाइट ब्लिंक हो रही है, जो कि डिस्को लाइट बन जाती है, और चौथी बार दबाने पे बंद हो जाती है। गाइस ये देखो, एक दो तीन और ये चार बंद हो गई है ना, एक दो तीन, देखो तीसरी बार में कितनी प्यारे तरीके से ब्लिंक हो रही है और चौथी बार में बंद हो जाती है। और जो आगे वाला बटन है इसको दबाने से इसकी Lazer light निकलती है, इसकी रेंज आप देखोगे ना आप हैरान हो जाओगे गाइस। ये देखो पूरी स्क्रीन में आप देख सकते हैं हर जगह इसकी रेंज आ रही है। अगर आप इसको फुल अंधेरे में यूज करोगे ना एक डेढ़ किलोमीटर तक ये आराम से चली जाएगी और आपको इसको यूज करने में मजा बहुत ज्यादा आएगा। पचास रुपए की Lazer light है, इतने कम प्राइस में गाइस ये पैसा वसूल चीज है। और हमारे पास है गाइस ये देखो एक प्यारा सा कुछ इस तरह स्पाइडरमैन वाला वीडियो गेम। ये देखो यहां पर सबसे पहले आप इसका फेस देखो, स्पाइडरमैन वाला पूरा पैटर्न यहां पर बना हुआ है और ओवरऑल ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। ये एक वीडियो गेम है जिसके अंदर आपको काफी सारी अलग अलग टाइप की गेम देखने को मिलेगी। मैं आपको इसको प्रॉपर दिखाता हूं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। देखो यहां पे हमें इसके अंदर बैटरी डालनी पड़ती है, दो बैटरी मैंने ऑलरेडी इसके अंदर डाल रखी है। यहां से ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो यहां पर इसकी स्क्रीन है, है ना, और यहां पर इसके ऊपर काफी सारे बटन है, ऑन ऑफ का, SP, reset, sound, left right का और ओके का बटन है। इन सारे बटन से आप इस गेम को खेल सकते हो। देखो यहां से मैंने बटन दबाया, बटन दबाती ऑन हो गई है और साउंड देखो इसका, है ना। अब गाइस ये देखो इसके अंदर काफी सारी गेम आपको देखने मिलती है। टोटल 48 गेम हमें इसके अंदर देखने मिलती है और कोई भी गेम आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको एक गेम सिलेक्ट करके दिखा देता हूं। ये देखो यहां से मैंने इसके अंदर एक गेम को सिलेक्ट कर लिया और इस गेम को आप खेल सकते हैं गाइस। ये देखो, है ना, ये देखो जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग है। और गाइस स्क्रीन ना थोड़ी ब्लर हो जा रही है, बट आप देख सकते हैं गाइस किस तरह से वर्क करती है। ये देखो, है ना, टोटल 48 गेम्स हमें इसके अंदर देखने मिलती है। तो मैंने इसको कर लिया बंद। और सबसे अमेजिंग बात, जो इसका डिजाइन है ना स्पाइडरमैन वाला, यही अपने आप में एक बहुत स्पेशल चीज है जो कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास है यहाँ पर एक प्यारी सी रिमोट कंट्रोल कार। जी हाँ गाइस, आठ सौ रुपए के आसपास आपको रिमोट कंट्रोल कार मिलेगी। सबसे पहले आप इसका डिजाइन देखो, यहाँ फ्रंट से आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसके ऊपर डिजाइन बना हुआ है। और यहां से देखो गाइस, वाओ कितना ऑसम लुक है इसका। साइड से आप देख सकते हैं, सामने से आप देख सकते हैं, नीचे से आप देख सकते हैं, पीछे से आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके टायर देखो कितने प्यारे एलो व्हील यहां पर बने हुए हैं, है ना। और गाइस ये रिमोट कंट्रोल कार ना काफी अच्छे तरीके से चलती है और बहुत कम प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाती है। तो पहले मैं आपको इसका रिमोट दिखाता हूं गाइस। ये देखो, ये है इसका रिमोट कंट्रोल, है ना। यहां पे हमें इसके अंदर बैटरी डालनी पड़ती है, तो दो डबल ए बैटरी मैंने ऑलरेडी इसके अंदर डाल रखी है। और रिमोट को कर लेते हैं बंद। ये देखो, ये है इसका एंटीना और बटन दबाते ही गाइस ये देखो रिमोट पर लाइट जल रही है, यानी कि रिमोट अच्छे तरीके से वर्किंग कंडीशन में है। और गाइस ये कार को ऑन करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं, इसके अंदर हमें चार्जेबल बैटरी डालनी पड़ती है और यहाँ पे इसके साथ चार्जिंग पॉइंट भी है, इसका चार्जर भी इसके साथ है, इसको आप चार्ज कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं इसको पहले यहां से सेट करता हूं, इसको ऑन करते हैं। यहां से जैसे ही मैंने इसको ऑन किया तो गाइस ये देखो यहां पे इसके अंदर लाइट ब्लिंक होनी शुरू हो गई है, है ना। रेड ब्लू कलर की लाइट इसके अंदर ब्लिंक होती है, जो कि अंधेरे में काफी अमेजिंग इफेक्ट बनाएगी, जो कि आप स्क्रीन में देख भी सकते हैं। और यहां से मैं रिमोट से आपको चला के दिखाता हूं गाइस, ये देखो, ये देखो यहां से आप इसको आगे पीछे चला सकते हैं, है ना। और जो ये वाले बटन है इनसे आप इसको लेफ्ट राइट चला सकते हैं गाइस, ये देखो, ये देखो, है ना, यहां से आप इसको लेफ्ट राइट चला सकते हैं। तो चलो गाइस इस कार को फर्श पे चला के देखते हैं कि ये कैसे वर्क करती है। फर्श पे रखने के बाद हमारी रिमोट कंट्रोल कार कुछ ऐसी दिखाई देती है। इसका टायर्स का डिजाइन आप देख सकते हैं कितना ज्यादा औसम है और सामने से आप देख सकते हैं कार का लुक कितना प्यारा है और ओवरऑल ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। तो जल्दी से कार को ऑन कर लेते हैं। यहां से मैंने कार को किया ऑन और गाइस देखो यहाँ पे इसके अंदर लाइट जलनी शुरू हो गई है और लाइटिंग का इफेक्ट आप देख सकते हैं अंधेरे में बहुत औसम लगने वाला है। ये है इसका रिमोट कंट्रोल, तो चलो इसको चला के देखते हैं। और गाइस ये देखो कुछ इस तरह से चलती है, है ना। अगर आप इसको आउटडोर में चलाओगे ना और भी ज्यादा अच्छे तरीके से वर्क करेगी गाइस। ये देखो, ये देखो, है ना, इसकी स्पीड आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा औसम तरीके से परफॉर्म करती है, आप देख सकते हैं, है ना। और गाइस मैं इसको बीच में ले आता हूं, थोड़ा सा और चला के देखते हैं गाइस। ये देखो, ये देखो, अगर आप इसको आउटडोर में चलाओगे ना बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करने वाली है। इसके डिजाइन की वजह से मुझे कार बहुत पसंद आई। और गाइस मैं इसको इंडोर में चला रहा हूं तो मैं आपको अच्छे से चला के नहीं दिखा सकता क्योंकि इंडोर में ना ज्यादा स्पेस नहीं है। बट गाइस आप देख सकते हैं किस तरह से परफॉर्म करती है। और गाइस ये देखो इसके टायर, वाह, बहुत ही ज्यादा पावरफुल कार है। अगर आप इसको चलाओगे ना आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। इसके डिजाइन की वजह से मुझे बहुत पसंद आई। अगर आपको रिमोट कंट्रोल कार चलाना पसंद है तो ये चीज आपको जरूर पसंद आनी चाहिए। सो गाइज आपने देखा कि हमारी रिमोट कंट्रोल कार कितनी ज्यादा अमेजिंग है, है ना। अगर आप इसको आउटडोर में चलाओगे तो आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। और थाउजेंड रुपीज से कम वाली अगर कोई भी कार इतना अच्छा परफॉर्म करती है तो आपके लिए बहुत बेस्ट है। आपको ऐसी रिमोट कंट्रोल कार जरूर ट्राई करनी चाहिए, है ना। और इसके बाद गाइज मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास यहाँ पर एक प्यारी सी टम्बलिंग कार। ये देखो यहाँ पे इसके चार टायर लगे और चारों टायरों का साइज देखो। और टम्बलिंग कार है, इसको आप किसी भी एंगल से चला सकते हैं, आगे पीछे लेफ्ट राइट, है ना, दोनों साइड से आप देख सकते हैं। यहाँ से RED Colour का पैटर्न है, यहाँ पे ब्लू कलर का पैटर्न है। और सबसे अमेजिंग बात, इसका आप एक टायर घुमाओगे ना तो चारों टायर घूमते हैं गाइस। ये देखो एक टायर घुमाने पे इसके चारों टायर ऑटोमेटिकली वर्क करते हैं, जो कि सबसे स्पेशल बात है। और अगर आप इसको चलाओगे ना कुछ इस तरह से गाइस चलाओगे, देखो ऐसे चलाओगे और जब किसी दीवार के पास जाएगी ना ऑटोमेटिकली ऐसे पलट पलट के ये वापिस आ जाती है। ये देखो, ये देखो, है ना, आपको हाथ में चला के नहीं दिखा सकता, बट जब ये किसी मतलब दीवार के पास जाती है तो ऑटोमेटिकली ऐसे पलट पलट के घूमती है, देखो, है ना, तो काफी अमेजिंग लगती है। और गाइस ये आपको मिल जाएगी हंड्रेड रुपीज के आसपास। हंड्रेड रुपीज के हिसाब से आप देख सकते हैं टम्बलिंग कार कितनी ज्यादा अमेजिंग है, डिजाइन बहुत अमेजिंग है। और इसके बाद गाइस हमारे पास यहाँ पर एक प्यारा सा चाबी का छल्ला। जी हाँ गाइस ये देखो एक प्यारा सा चाबी का छल्ला। यहाँ पर इसका डिजाइन देखो कितना अट्रैक्टिव डिजाइन बना हुआ है। यहाँ पर एक डॉल बनी हुई है, इसकी ड्रेस देखो कितनी अट्रैक्टिव लग रही है, है ना। और यहाँ पे लिखा है लव, है ना, ये देखो यहाँ पे लिखा है लव और कुछ इस तरह का पूरा ये चाबी का छल्ला है। यहाँ पे इसके साथ एक डॉल, एक बैंड देखने मिलता है और यहाँ पे आपको हुक देखने को मिलता है। यहाँ से आप इसको अपनी पैंट में लटका सकते हैं, यहाँ पे आप इसके अंदर चाबी लगा सकते हैं। और गाइस ये चाबी का छल्ला आपको मिल जाएगा मात्र हंड्रेड रुपीज में। हंड्रेड रुपीज के हिसाब से आप इसका डिजाइन, इसका कलर देखो, है ना, बहुत ही प्यारा चाबी का छल्ला है जो कि मुझे बहुत पसंद आया, तो मैं आपके लिए इसको ले आया। और इसके बाद गाइस हमारे पास यहाँ पर एक प्यारी सी एंग्री बर्ड वाली वॉच। ये देखो यहाँ पे लिखा द एंग्री बर्ड मूवी, यहाँ पे एंग्री बर्ड बना हुआ है, यहाँ पर भी एंग्री बर्ड बना हुआ है और पूरी वॉच कुछ ऐसी दिखाई देती है गाइस। इसका डिजाइन देखो, हंड्रेड रुपीज में आपको वॉच मिल जाएगी। और इसको पीछे से ओपन करते हैं गाइस, इसके अंदर ना यहाँ पे बैटरी का स्ट्रैप लगा होता है, देखो यहाँ पे, वो मैंने ऑलरेडी निकाल लिया है। और हमारी वॉच कुछ ऐसी दिखाई दे रही है, है ना। और ये प्रोजेक्टर वॉच है, यहाँ से बटन दबाएंगे तो इसके अंदर लाइट जलती है गाइस। ये देखो, अगर इस रोशनी को आप दीवार पे मारोगे तो बहुत अच्छे कैरेक्टर आपको दिखाई देते हैं, लेकिन अगर आप इसको हाथ में पहनोगे तो गाइस ये कुछ ऐसी दिखाई देगी। रेड और येलो कलर कॉम्बिनेशन में ये कितनी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रही है बताने की जरूरत नहीं है। बहुत ही प्यारी वॉच है, हंड्रेड रुपीज के हिसाब से पैसा वसूल चीज है। और गाइस ये देखो, अगर हम इसको अंधेरे में यूज करेंगे तो गाइस कुछ इस तरह से इसके अंदर से लाइट बाहर आती है, है ना। और अगर आप इस रोशनी को दीवार पे मारेंगे तो गाइस कुछ इस तरह से आपको कैरेक्टर दिखाई देते हैं। और जितनी बार आप बटन दबाओगे उतनी बार आपको एक अलग कैरेक्टर दीवार पर दिखाई देगा। टोटल चौबीस कैरेक्टर आप इसके अंदर से देख सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग बात है। और गाइस ऐसी प्रोजेक्टर वॉच आपको बहुत अलग अलग कैरेक्टर मिल जाएगी, जैसे कि गाइस ये एंग्री बर्ड वाली आपको Doraemon, Ben Ten, Spiderman, Superman, Iron Man सारे कैरेक्टर मिल जाएगी। आप कोई भी कैरेक्टर चाहते हैं तो आप वो मार्केट से खरीद सकते हैं हंड्रेड रुपीज में। और इसके बाद गाइस ये देखो, हमारे पास यहाँ पर स्पाइडरमैन वाला एक प्यारा सा शार्पनर। जी हाँ गाइस, एक प्यारा सा शार्पनर है जो कि स्पाइडरमैन जैसा दिखाई देता है। यहां से ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो, यहाँ पे शार्पनर लगा हुआ है। यहां से बंद करने के बाद यहां से पेंसिल डाल के आप पेंसिल को शार्प कर सकते हैं। डिजाइन और कलर आप देख ही सकते हैं कितना ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, है ना। प्यारा सा क्यूट सा स्पाइडरमैन शार्पनर है गाइस ये। और हमारे पास यहाँ पे देखो एक प्यारा सा Stationery आइटम है जो कि एमसी क्वीन वाले कार्टून डिजाइन में आता है। देखो यहाँ पे लिखा है कार्टून, है ना। ये कुछ ऐसा पूरा Stationery सेट है जिसके अंदर आपको शार्पनर, इरेजर, पेंसिल और स्केल देखने को मिलता है। तो जल्दी से मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूं। ये देखो, यहां से मैंने इसको ओपन किया और यहां से अगर आप इसको खोल के देखोगे तो गाइस ये देखो, इसके अंदर हमें ये सारा सामान देखने मिलता है। वन बाय वन दिखाता हूं। सबसे पहले हमें इसके अंदर एक फ्लेक्सिबल स्केल देखने मिलता है गाइस। देखो स्केल की आप क्वालिटी देखो, कितना यूनिक टाइप का स्केल है, कितना ही बैंड कर लो टूटेगा नहीं। यहाँ पर एक शार्पनर है, एक इरेजर और दो दो एमसी क्वीन वाली बहुत ही प्यारी प्यारी पेंसिल है गाइस ये है ना। बहुत ही प्यारा Stationery सेट है जो कि आपको आई थिंक थर्टी रुपीज में मिल जाएगा और थर्टी रुपीज में आपको ये सारा सामान इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। पैसा वसूल आइटम है ये। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास यहाँ पर एक प्यारा सा कॉम्बो जो कि है गाइस ये ये देखो कुछ इस तरह का स्पाइडरमैन का कॉम्बो जो कि दो सामान के साथ आता है, जिसमें सबसे पहली चीज है गाइस ये, ये है गाइस एक प्यारी सी नोटबुक। देखो यहां से ओपन करेंगे, है ना, यहाँ पे स्पाइडरमैन का कितना प्यारा पैटर्न बना हुआ है। और यहां से ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इसको देखेंगे तो गाइस ये देखो इसके अंदर काफी सारे पेजेस हैं और पेजेस की क्वालिटी आप देख सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट है तो ये चीज आपके बहुत ज्यादा काम आने वाली है। यहां से आप इसको ऐसे बंद कर सकते हैं। और इस डायरी के अंदर लिखने के लिए हमें यहाँ पर स्पाइडरमैन वाला देखो कुछ इस तरह का प्यारा सा एक पेन देखने को मिलता है। ये देखो ये हमारा प्यारा सा पेन, यहां से आप इसको लिखने के लिए यूज कर सकते हैं। और देखने में यह पूरा कॉम्बो कितना ज्यादा क्यूट लगता है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, बहुत ही ज्यादा औसम है, है ना। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा क्रिसमस वाला Popit पाउच। ये देखो यहाँ पे सेंटा क्लोज बना हुआ है, यहाँ पे इसके पैर बने हुए हैं, ये देखो शूज भी बने हुए हैं यहाँ पर। और ओवरऑल ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, इसके डिजाइन की वजह से मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पर सेंटा क्लोज का पूरा पैटर्न बना हुआ है और यहाँ पे जो इसके Popit ना, ये देखो ये सारे Popit अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। मैं आपको इसको यूज करके दिखाऊंगा। इसको ना पर्स की तरह भी यूज कर सकते हैं। देखो यहाँ पे इसके ऊपर चैन लगी है, चैन को ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो इसके अंदर में सामान देखने को मिलता है, मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो एक तो मैं इसके अंदर बैंड देखने को मिलता है और एक देखने को मिलता है क्रिसमस ट्री वाला चाबी का छल्ला। ये देखो यहाँ पर क्रिसमस ट्री बना हुआ है, यहाँ पे इसके ऊपर क्रिसमस लिखा हुआ और ये एक चाबी का छल्ला है गाइस। ये देखो यहाँ से आप इसको अपनी पैंट में लटका सकते हैं। देखो यहाँ पे हुक बना हुआ है और यहाँ पे आप इसके अंदर चाबी लगा सकते हैं। और देखने में कितना क्यूट लग रहा है ये बताने की जरूरत नहीं है, है ना। क्रिसमस ट्री वाला प्यारा सा चाबी का छल्ला जो कि हमें सेंटा क्लोज वाले पाउच के अंदर मिला है। और अगर हम इसके स्ट्रैप को लगा लेंगे तो गाइस ये बन जाएगा एक प्यारा सा क्यूट सा पर्स। मैं आपको इसको पूरा रेडी करके दिखाता हूं, है ना। ये आपको 200 से 250 रुपीज के आसपास मिल जाएगा और इतने कम प्राइस में ना गाइस ये बहुत अमेजिंग चीज है। देखो ये स्ट्रैप मैंने लगा दिया, स्ट्रैप के ऊपर भी सेंटा क्लोज बना हुआ है, आप देख सकते हैं। और ओवरऑल ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, यहां से आप इसे अपनी गर्दन में पहन सकते हैं और इसके अंदर काफी स्पेस भी देखने को मिलता है गाइस। ये देखो जिसके अंदर आप काफी सारा सामान रख सकते हैं। और जिसके Popit हैं देखो सारे Popit अच्छे तरीके से वर्क करते हैं गाइस। ये देखो अगर आपको Popit वाले टॉय यूज करना पसंद है तो गाइस ये आइटम आपके बहुत ज्यादा काम आएगा और ये बहुत ही यूनिक टाइप का Stationery आइटम, मुझे तो गाइस ये पर्सनली बहुत पसंद है। इतने कम प्राइस में इतनी अमेजिंग चीज है ना, इसको आप कितना भी मोड़ लो गाइस ये खराब नहीं होता है गाइस। ये देखो मेरा कैमरा हिल गया थोड़ा सा, कोई बात नहीं। ये देखो आप इसको कितना भी मोड़ लो ये खराब नहीं होगा। ये देखो है ना, ये दोबारा से अपनी शेप ले लेता है और गंदा होने पर आप इसको आराम से क्लीन भी कर सकते हैं। इसको मैं रख लेता हूं साइड में। और हमारे पास यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही प्यारा पाउच है। देखो यहां पे लिखा है B T twenty one study planner, metal quality का पाउच है, B T twenty one cartoon वाले डिजाइन में आता है। यहां से आप इसको ऐसे लटका सकते हैं गाइस, ये देखो है ना। और इसका पूरा डिजाइन देखो कितना ज्यादा अमेजिंग है। यहां से अगर आप इसको ओपन करोगे ये देखो तो इसके अंदर आप स्पेस देख सकते हैं, काफी ज्यादा स्पेस आपको इसके अंदर देखने मिलता है। इसके अंदर आप पैसे वगैरह, कॉइन वगैरह कुछ भी रखना चाहें रख सकते हैं, छोटे साइज की चीजें। बट गाइस ये देखने में इतना अट्रैक्टिव है ना, और ये मेटल क्वालिटी में आता है, यही इसकी सबसे ज्यादा स्पेशल बात है। अगर आप इसको खुद यूज करोगे ना आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। इसका डिजाइन ही इतना ज्यादा अमेजिंग है, क्वालिटी ही इतनी ज्यादा अमेजिंग है। और इसके बाद गाइस ये देखो हमारे पास है यहाँ पर एक प्यारा सा बड़ा सा पेंसिल। जी हाँ गाइस, कितना बड़ा पेंसिल मेरे हाथ में आप देख सकते हैं और ऐसे कुछ पकड़ के आप इसको यूज भी कर सकते हैं। बट गाइस ना आप इससे लिख नहीं सकते क्योंकि ये है तो पेंसिल वाले डिजाइन में, लेकिन गाइस ये है एक ज्योमेट्री बॉक्स टाइप का आइटम जिसको हम पेंसिल बॉक्स भी कह सकते हैं। देखो यहाँ पे इसके ऊपर धागा लगा हुआ है, यहाँ से आप इसको कुछ इस तरह से लटका सकते हैं। और अगर हम इसको यहाँ से ओपन करें तो गाइस ये देखो इसके अंदर आपको कितना ज्यादा स्पेस देखने को मिलता है। इसके अंदर आप कितना सारा सामान रख सकते हैं ये आप देख सकते हैं, है ना, बहुत गहरा स्पेस है। और इसके अंदर pen, pencil, sharpener, eraser, scale, compass वगैरह सब कुछ आ जाएगा। हंड्रेड रुपीज में आपको एक बड़ा सा पेंसिल मिल जाएगा जो कि डिजाइन की वजह से मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। इसका साइज आप देख सकते हैं मेरे हाथ में कितना बड़ा साइज है, है ना। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास है यहाँ पर दो दो प्यारी प्यारी मेटल की कार। जी हाँ गाइस मेटल की कार है, ये देखो है ना। ये है गाइस स्पाइडरमैन वाली डिजाइन वाली कार जिसको आप फर्श पे रख के चला सकते हैं धक्का मार के, बट जिसका स्पाइडरमैन वाला पैटर्न है ये देखने में बहुत अमेजिंग लगता है। और सेम इसी तरह से गाइस ये देखो हमारे पास है आयरन मैन वाली कार। ये देखो यहाँ पे इसके ऊपर पूरा आयरन मैन का पैटर्न बना हुआ है और ये देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। दोनों कार्स को आप साथ में देख सकते हैं, एक स्पाइडरमैन वाली है, एक आयरन मैन वाली है, और दोनों मेटल क्वालिटी में आती है जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आई। और हमारे पास यहाँ पे एक प्यारा सा कुछ इस तरह का रॉकेट वाले डिजाइन वाला एक टॉय आइटम है, है ना। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूं। ये बहुत ही यूजफुल चीज है जो कि आपको बहुत ज्यादा अमेजिंग लगने वाली है। ये देखो, यहां से मैंने इसको ओपन कर लिया है और सबसे अमेजिंग बात देखो यहां पे क्या लिखा है, आउट स्पेस फ्रेंड्स इरेजर, यानी कि जो हमारी ये चीज है ना, ये इरेजर है, है ना। यहां से देखो गाइस इसको, ये पूरा का पूरा रॉकेट है जो कि एक्चुअल में एक इरेजर है, है ना, जिससे आप किसी भी एंगल से पकड़ के पेंसिल का लिखा हुआ इरेज कर सकते हैं, क्योंकि गाइस ये एक इरेजर है। और जो इसका डिजाइन है, इसके डिजाइन की वजह से कोई भी इसका ये नहीं बता सकता कि ये इरेजर है। देखने में कोई टॉय रॉकेट लग रहा है, है ना, काफी ज्यादा अमेजिंग है। डिजाइन की वजह से मुझे बहुत पसंद है। और इसकी पैकिंग देखो कितनी प्रीमियम इसकी पैकिंग है। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास यहाँ पर प्यारा सा छोटा सा फिडजेट स्पिनर, ये देखो, है ना, छोटा सा फिडजेट स्पिनर है। और मेरे हाथ में आप इसका साइज देख सकते हैं, इसका डिजाइन देख सकते हैं कितना यूनिक टाइप का है। हंड्रेड रुपीज से कम में आपको मिल जाएगा। और अगर आप इसको घुमाओगे तो गाइज ये देखो कुछ इस तरह से चलता है, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग है। मुझे तो इसका डिजाइन इतना ज्यादा पसंद आया, इसकी स्पीड इतनी ज्यादा ना गाइज कि अगर आप इसको यूज करोगे आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। देखो मेरे हाथ में आप इसका साइज देख सकते हैं और जब ये चलता है तो गाइज ये देखो कितना ज्यादा कूल लगता है। वाह, मजा आ गया गाइज। और अगर आप इसको फुल स्पीड में घुमाओगे ना, बहुत लंबे टाइम तक ये घूमता रहेगा, है ना। हंड्रेड रुपीज से कम में आपको आराम से अवेलेबल हो जाएगा। और हमारे पास है गाइस ये देखो एक प्यारा सा आयरन मैन वाला फेस मास्क। जी हाँ गाइस, आयरन मैन वाला फेस मास्क है। देखो यहाँ पर रबर बैंड लगा हुआ है जिससे आप इसे अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। यहाँ पर पूरा फिनिशिंग दे रखी है, इसको आप अपने फेस पे लगाओगे बहुत अच्छे अच्छा लगेगा ये। और गाइस देखो यहां से आप इसको कितना ही बैंड कर लो ये टूटता नहीं है, क्योंकि इसकी जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो बहुत औसम है। और सामने से आप देख सकते हैं आयरन मैन का पैटर्न देखने में कितना ज्यादा कूल लग रहा है, बताने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। डिजाइन देखकर आप खुद समझ सकते हैं कि ये कितना ज्यादा औसम लग रहा है, है ना। अगर आपने आयरन मैन मूवी देखे तो आपको पता होगा कितना अमेजिंग कैरेक्टर है, बहुत ही प्यारा सुपर हीरो है, मुझे तो बहुत पसंद है। एक तो गाइस हमारे पास ये आयरन मैन वाला कुछ इस तरह का फेस मास्क है और यहाँ पर बड़ा सा आयरन मैन का एक्शन फिगर रखा हुआ है, वो भी मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा। तो गाइस ये आपको मिल जाएगा वन फिफ्टी रुपीज के आसपास। इसको मैं साइड रखता हूं। और हमारे पास यहाँ पर एक प्यारी सी कुछ इस तरह की आयरन मैन वाली कार। जी हाँ गाइस ये देखो हमारे पास एक आयरन मैन वाली कार है जिसको आप फर्श पे रख के कुछ इस तरह से चला भी सकते हैं, है ना। और सबसे अमेजिंग बात, इसके टायर अच्छे तरीके से वर्क करते हैं गाइस, ये देखो, है ना। लेकिन गाइस ये कार जैसी दिखने वाली चीज एक्चुअल में कार है ही नहीं, ये है गाइस एक पेन। जी हाँ गाइस ये एक पेन है, यहां से इसको दबाएंगे तो कुछ इस तरह से इसकी टिप बाहर आती है गाइस, ये देखो, है ना। यहां से आप इसको ऐसे लिखने के लिए यूज कर सकते हैं। और डिजाइन और कलर आप देख ही सकते हैं कितना औसम है इसका, है ना। मुझे तो गाइस ये बहुत पसंद आया क्योंकि इसका डिजाइन कार जैसा है, बट गाइस ये एक पेन है। और इसके बाद गाइस ये देखो हमारे पास एक रिमोट कंट्रोल वाला हेलीकॉप्टर और हमारे पास यहां पर एक बबल मशीन गन भी है और एक Car Launcher Set भी है। मैं आपको दिखाऊंगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर अभी आप वीडियो को देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहले गाइस ये देखो हमारे पास हेलीकॉप्टर है जो कि I R remote control वाला हेलीकॉप्टर है। देखो चार सौ रुपए में मुझे मिला है और ये आपको अलग अलग कलर में अवेलेबल हो जाएगा। जैसे कि देखो पूरी बॉडी तो ब्लैक होती है, यहाँ पर इसकी पंखड़ी का कलर चेंज हो जाता है। यहाँ पे RED Colour की है, ये येलो कलर की है और ये ग्रीन कलर की है। मैं आपके लिए RED Colour वाली पंखड़ी वाला लेके आया हूँ, चार सौ रुपए में आपको मिल जाएगा, है ना। और इसको ओपन करेंगे तो गाइज ये देखो, ये है इसके अंदर का कंप्लीट सामान। सबसे पहले हमें इसके अंदर एक चार्जिंग केबल देखने मिलता है, है ना। और यहाँ पर एक रिमोट कंट्रोल देखने मिलता है जिसके अंदर बैटरी डालनी पड़ती है। और यहाँ पर है गाइज ये हेलीकॉप्टर, है ना। अब मैं आपको इसको यूज करके भी दिखाने वाला हूं, तो पहले पूरा बॉक्स में रख लेता हूं साइड में, और कुछ ऐसा ये दिखाई देता है। इसकी पंखड़ी की क्वालिटी देखो, कितना भी इसकी पंखड़ी को मोड़ लो टूटेगी नहीं, क्योंकि पंखड़ी की क्वालिटी बहुत ज्यादा उस समय है ना। यहाँ पे इसके अंदर आप चार्जिंग केबल लगा के आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं गाइस। ये देखो पंद्रह मिनट में ये आराम से चार्ज हो जाता है और आप इसको आराम से फ्लाई कर सकते हो। तो चार्जिंग केबल मैं निकाल लेता हूं। अब इसका रिमोट कंट्रोल मैं आपको दिखाता हूं। देखो रिमोट कंट्रोल के ऊपर दो बटन होते हैं, इन दोनों से आप इसको फ्लाई कर सकते हो और ऑफ कर सकते हो, है ना। इसके अंदर बैटरी डालनी पड़ती है, दो छोटी वाली बैटरी मैंने ऑलरेडी इसके अंदर डाल रखी है। और इसको मैं यहां से बंद कर लूंगा तो गाइस ये देखो ये हमारा रिमोट कंट्रोल। अब हेलीकॉप्टर को करते हैं ऑन, ये मैंने हेलीकॉप्टर को कर लिया है ऑन। और गाइस ये देखो ये फ्लाई करने के लिए रेडी है और रिमोट कंट्रोल भी तैयार है। रिमोट कंट्रोल से आप इसको आराम से उड़ा सकते हैं। और गाइस अगर आपका रिमोट कंट्रोल नहीं है, मान लीजिए अगर आपका रिमोट कंट्रोल आपके पास नहीं है या फिर इसके अंदर बैटरी नहीं है, तो आप इसको यूज कैसे करोगे? आप इसको अपने हाथ के सेंसर से भी उड़ा सकते हैं। जैसे ही आप इसके नीचे हाथ ले जाएंगे ना, ऑटोमेटिकली ऊपर की तरफ फ्लाई करना शुरू कर देगा। तो जल्दी से मैं इसको ऑन करता हूं। यहां से मैंने इसको ऑन किया तो गाइस ये देखो हेलीकॉप्टर तैयार है। और गाइस ये देखो जैसे ही मैंने इसको छोड़ा है तो गाइस ये देखो ये स्क्रीन से बाहर भागने की कोशिश कर रहा है, ये देखो, है ना। ऑटोमेटिकली गाइस ये फ्लाई करता है और जब एक चीज से टकराता है, देखो जैसे ही मेरे हाथ से टकराया तो ऑटोमेटिकली बंद हो गया। बंद होने के बाद आपको सिंपली करना है इसको ऑफ करना है यहां से नीचे से, और दोबारा से ऑन करने के बाद ये दोबारा से फ्लाई करने के लिए रेडी हो जाता है, है ना। ये देखो ये बंद हो गया, ये मैंने इसको ऑफ किया और यहां से मैंने इसको दोबारा ऑन किया तो गाइस ये देखो ये दोबारा से फ्लाई करने के लिए रेडी है गाइस, ये देखो, है ना। बहुत ही प्यारा हेलीकॉप्टर है। अगर आप इसको उड़ाओगे ना आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। चार सौ रुपए के हिसाब से गाइस ये पैसा वसूल चीज है और रिमोट कंट्रोल से उड़ाओगे तो और भी ज्यादा ऊपर तक ये फ्लाई कर सकता है। तो आज मैं आपको इसको उड़ा के नहीं दिखाने वाला हूं। अगर आप चाहते हैं कि आपको उड़ा के दिखाऊं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास यहाँ पर एक प्यारा सा टॉय जो कि एक्चुअल में है एक यो यो। जी हाँ गाइस ये एक यो यो है, है ना। ये देखो यहां से इसके अंदर धागा लगा हुआ है, इसको धागे को आपको अपनी उंगली, उंगली के अंदर ऐसे डालना है, ये चलने के लिए तैयार है गाइस। ये देखो अब जैसे मैं इसको नीचे फेंकूंगा और ऊपर की तरफ खींचूंगा तो मेरे हाथ में वापिस आ जाएगा गाइस। ये देखो, ये देखो गाइस। और गाइस मैंने इसको खींचने की कोशिश की है तो ये मेरे हाथ में वापस नहीं आया है। देखो मैं इसको दोबारा रेडी करके दिखाता हूँ। ये देखो मैं धागा इसके अंदर लपेट देता हूँ। अगर आप में से किसी ने यो यो चलाया तो आपको पता होगा ये कैसे वर्क करता है। ये पूरा धागा मैंने इसके अंदर लपेट दिया, ये देखो, है ना, आप देख सकते हैं कुछ ऐसा ही दिखाई देता है। और गाइस ये देखो जैसे ही मैं इसको नीचे फेंकता हूँ गाइस ये ऊपर की तरफ वापिस आता है। बट ना आपको इसको चलाना सीखना पड़ेगा जो कि काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, है ना। सो गाइस मुझे तो ज्यादा चलाना नहीं आता है, मैं एक दो बार इसको ऊपर खींच लेता हूँ बट प्रॉपरली मुझे यूज करना नहीं आता है। अगर आप में से किसी को यो यो चलाना आता है तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट में जरूर बताना कि यो यो को कैसे यूज करते हैं, है ना। ये आपको वन फिफ्टी रुपीज के आसपास मिल जाएगा। और हमारे पास है गाइस एक प्यारा सा ये देखो डायनासोर वाले डिजाइन वाला एक शार्पनर। जी हाँ गाइस, ये एक शार्पनर है जो कि डायनासोर वाले डिजाइन में आता है, है ना। यहाँ पर इसका पूरा फेस देख सकते हैं कैसा लग रहा है देखने में। यहाँ पे आप इसके अंदर पेंसिल डालेंगे, यहाँ से हैंडल घुमाएंगे और आपकी पेंसिल शार्प हो जाएगी और यहाँ से आप कचरा बाहर निकाल सकते हैं। तो चलो गाइस एक पेंसिल शार्प करके देखते हैं। तो मुझे पेंसिल ढूंढनी पड़ेगी, मैंने साइड में पेंसिल रख रखी है गाइस। ये देखो यहाँ पे हमारे पास एक पेंसिल है, इसकी टिप ना अभी शार्प है गाइस। ये देखो इसकी टिप को मैं तोड़ देता हूँ। ये देखो यहाँ पे मैंने इसकी टिप को तोड़ दिया। अब इस पेंसिल को शार्प करने की कोशिश करेंगे तो पेंसिल मैं इसके अंदर डालता हूं और पेंसिल को अंदर डालने के बाद आपको अच्छे से सेट कर देना और हैंडल को घुमाना ऐसे, और कुछ ही सेकंड्स में आपकी पेंसिल शार्प हो जाएगी, है ना। I think pencil sharp हो गई है, इसको बाहर निकाल के देखते हैं गाइस। ये देखो इसने पेंसिल को शार्प कर दिया और पेंसिल की टिप आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से, कितनी फिनिशिंग के साथ इसने पेंसिल को शार्प किया है, है ना। अगर आप स्टूडेंट है तो आपको पता होगा पेंसिल अच्छे तरीके से शार्प नहीं होती है नॉर्मल शार्पनर से। यहां से इसको देखो बाहर निकालेंगे तो कचरा भी बाहर आ जाएगा गाइस। ये देखो, है ना, कितनी अमेजिंग चीज, बहुत ही प्यारा शार्पनर। आपको 150 से 200 रुपीज के बीच में ऐसे शार्पनर मिल जाएंगे जो कि बड़े साइज के जंबो और डिजाइनर शार्पनर होते हैं, है ना। इसको मैं रख लेता हूं साइड में। और हमारे पास यहाँ पे स्पाइडरमैन वाले दो तीन आइटम है। देखो एक तो स्पाइडरमैन वाला Stationery सेट है, एक है स्पाइडरमैन वाला प्यारा सा पेंसिल बॉक्स और एक खुद स्पाइडरमैन है। ये सारे आइटम मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले गाइस ये देखेंगे, हमारे पास है स्पाइडरमैन पैटर्न वाला एक प्यारा Stationery सेट जिसके अंदर आपको दो तीन चीजें देखने को मिलती है। इसका डिजाइन आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव है। और गाइस इसको यहां से ओपन करेंगे, ये देखो यहां से ओपन करेंगे तो इसके अंदर में दो तीन चीजें देखने मिलती है। मैं आपको सारी चीजें दिखाता हूं, जिसमें सबसे पहला आइटम है गाइस ये देखो एक प्यारा सा मल्टी कलर पेन जिसके ऊपर यहां पर बना है स्पाइडरमैन और कुछ ऐसा ही दिखाई देता है। इस पेन के अंदर आपको छह कलर देखने को मिलते हैं। देखो black, sky blue, red, orange, parrot green और पर्पल, छह कलर देखने मिलते हैं और सारे कलर अच्छे तरीके से वर्क करते हैं, है ना। इसका स्पाइडरमैन वाला डिजाइन अपने आप में बहुत ही स्पेशल है। और यहाँ पे हमें इसके अंदर एक करेक्शन टेप देखने को मिलती है गाइस। ये देखो एक करेक्शन टेप और एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही प्यारी डायरी। मैं आपको दिखा देता हूं दोनों चीजें। ये देखो यहां पर एक डायरी है जिसके ऊपर स्पाइडरमैन का कितना प्यारा पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पे स्पाइरल वाला पैटर्न है इसके ऊपर और इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर हमें देखने मिलते हैं काफी सारे पेजेस जिनकी क्वालिटी बहुत औसम है। और क्या देखो मैंने यहां पर ना इसके ऊपर कुछ पेन चला रखे हैं। अब इस करेक्शन टेप को आप यूज कैसे करोगे यही मैं आपको बताता हूं। देखो यह करेक्शन टेप, मान लीजिए आपने कहीं पर कुछ गलत लिख दिया है, यहां पर आपने कुछ गलत लिख दिया तो इस करेक्शन टेप से आप उसको करेक्ट कर सकते हैं गाइस। ये देखो ऐसे करके, ये देखो जहां पर आपने कुछ लिखा है ना वहां पे आप इस करेक्शन टेप को चला सकते हैं कुछ इस तरह से गाइस। ये देखो, है ना, और उसके ऊपर दोबारा से राइट कर सकते हैं, मतलब दोबारा से आप इसके ऊपर लिख सकते हैं। ये देखो करेक्शन टेप इस काम में आती है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि करेक्शन टेप को यूज कैसे किया जाता है, तो आज मैंने आपको बता दिया। देखो मैंने यहां पर कुछ लिख रखा है, इसको आप कवर करके ना आप इसके ऊपर दोबारा से लिख सकते हैं, है ना। इसीलिए करेक्शन टेप को यूज किया जाता है, जो कि काफी प्यारा आइटम है। और इसको यहां से बंद कर लेंगे तो आप इसका डिजाइन देख सकते हैं कैसा लग रहा है। इस पूरे Stationery सेट में हमें तीन चीजें देखने मिली है, एक है मल्टी कलर पेन, एक करेक्शन टेप और एक ये प्यारी सी नोटबुक जो कि स्पाइडरमैन वाले पैटर्न में आती है, है ना। इसको भी मैं साइड में रख लेता हूं। और हमारे पास है ये देखो प्यारा सा आयरन मैन। जी हाँ गाइस, एक प्यारा सा आयरन मैन का एक्शन फिगर है जो कि आप देख सकते हैं कितना ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है।
यहाँ पे इसके ऊपर बटन है, बटन दबाने पे इसके अंदर लाइट भी जलती है गाइस, ये देखो। और लाइट की रोशनी आप देख सकते हैं कैसी लग रही है। और गाइस ये पूरा का पूरा एक्शन फिगर मुझे मिला है लगभग ढाई सौ रुपए के आसपास, है ना। ये देखो इसके पूरे हैंड मूव होते हैं, पूरी गर्दन आप 360 डिग्री घुमा सकते हैं, पैर भी मूव हो सकते हैं, आप इसको बैठा भी सकते हैं, खड़ा भी कर सकते हैं, इससे फाइट भी करा सकते हैं। देखने में कितना अट्रैक्टिव है। और आयरन मैन का ये एक्शन फिगर बहुत ज्यादा अमेजिंग क्वालिटी वाला है। अगर आप इसको यूज करोगे ना आपको पता चल जाएगा इसकी क्वालिटी कितनी ज्यादा औसम है, है ना। मुझे मुझे तो गाइस ये पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद है। और इसके बाद गाइस ये देखो हमारे पास स्पाइडरमैन वाला एक्शन फिगर भी है गाइस, ये देखो, है ना, बहुत ही प्यारा स्पाइडरमैन का एक्शन फिगर है। ये आपको दो सौ रुपए मिल जाएगा। इसका पूरा फेस देखो, कुछ इस तरह से आप इसकी गर्दन घुमा सकते हैं, हाथ घुमा सकते हैं, पूरे के पूरे पैर घुमा सकते हैं, इसको बैठा सकते हैं, खड़ा कर सकते हैं। और इसके पीछे वाले बटन को दबाएंगे तो इसके अंदर लाइट भी जलती है गाइस, ये देखो, है ना, बहुत ही प्यारा एक्शन फिगर है। और गाइस दोनों के साइज में आप डिफरेंस देख सकते हैं, ये देखो दोनों का साइज काफी बड़ा और छोटा है गाइस, ये देखो ये वाला आपको ढाई सौ रुपए का मिलेगा, ये वाला आपको दो सौ रुपए के आसपास मिल जाएगा। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास एक प्यारा सा Car Launcher Set, ये देखो फाइव हंड्रेड रुपीज का एक Car Launcher Set है। यहां पर देखो rapid launcher plus seven metal master racer car, इसके अंदर आपको सात कार एक लॉन्चर देखने मिलने वाला है। और कुछ इस तरह का ये ओवरऑल दिखाई देता है। इसकी पूरी पैकिंग आप देख सकते हैं। अब जल्दी से मैं आपको इसको ओपन करके और यूज करके दिखाता हूं गाइस, ये देखो यहां से मैं इसको ओपन करूंगा तो मुझे इसका पूरा पैकेट बाहर निकालना पड़ेगा। ये देखो यहां से मैंने इसको निकाल लिया बाहर, बॉक्स को रखते हैं नीचे। ये है हमारा Car Launcher Set जिसके अंदर आपको काफी सारी कार्स भी देखने को मिलती है ये देखो, है ना। यहां पर मेटल की काफी सारी कार्स हैं। मैं तीन चार कार आपको पहले दिखा देता हूं ताकि आपको पूरा लॉन्चर सेट समझ आ जाएगा। ये देखो, ये देखो, है ना, चार चार कार है मेरे पास, जो कि एक येलो, व्हाइट, ग्रे और ब्लू कलर की है, है ना। तो कार्स को मैं रख लेता हूं यहां पर। अब मैं आपको ना इसको यूज करके भी दिखाऊंगा कि ये पूरा सेट कैसे वर्क करता है। ये देखो, है ना, ये रहा पूरा लॉन्चर और यहां पर एक और एक्स्ट्रा कार है, दो और कार हमें इसके अंदर देखने मिलती हैं। और देखो स्टॉप करने के लिए ना यहाँ पर कुछ इस तरह के रोड के साइड में आपने लगे हुए देखेंगे, ये छोटे छोटे से मॉडल देखने मिलते हैं। तो पूरा बॉक्स खाली होगा, बॉक्स को मैं रखता हूं साइड में। ये है हमारा Car Launcher Set, ये कैसे वर्क करता है मैं आपको बताऊंगा, है ना। ये देखो इसके साथ हमें देखने मिलती है काफी सारी मेटल की कार। आपको सिंपली कार लेनी है, लॉन्चर सेट लेना है। लॉन्चर सेट को आपको फर्श पे रखना है। फर्श पे रखने के बाद ना आपको देखो यहां से इसको ऐसे लगाना है। ये देखो यहां पे आपको इसको ऐसे लगाना है, यहां से आपको कार को ऐसे सेट करना है इसके अंदर। और ये जो बटन है ना यहां पर, इस बटन को आपको दबाना है। ये देखो कुछ इस तरह से कार लॉन्च होती है ये देखो, है ना, बहुत स्पीड में कार लॉन्च होती है। ये देखो, है ना, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। और देखो मैंने दूसरी कार यहां पर लगाई, ये मैं बटन दबाया तो कुछ इस तरह से कार लॉन्च होती है। ये देखो अगर आप इसको फर्श पे चलाओगे ना कार बहुत दूर तक चल के जाएगी। ये देखो, है ना, बहुत ही अमेजिंग Car Launcher Set. तो मैं आपको एक और कार चला के दिखाता हूं। टोटल सात कार हमें इसके अंदर देखने मिलती है। थ्री टू वन गो। ये देखो गाइस, वाओ, बहुत ही अमेजिंग है। और सबसे अमेजिंग बात, जो इसकी कार्स है ना गाइस, ये मेटल क्वालिटी की आती है, कितना भी जो यूज कर लो खराब नहीं होगी, टूटेंगे नहीं। ये देखो, कितना भी यूज कर लो खराब नहीं होगी, है ना। तो टोटल सात कार हमें इसके अंदर देखने मिलती है। और हमारे पास यहाँ पे देखो आयरन मैन वाला एक प्यारा सा वॉच है, ये देखो एक आयरन मैन की प्यारी सी वॉच है जो कि कुछ ऐसी दिखाई देती है। और गाइस यहाँ पे एवेंजर्स बने हुए हैं, यहाँ पर कैप्टन अमेरिका बना हुआ और ओवरऑल ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। देखो यहाँ पर आप इसके अंदर टाइम देख सकते हैं, एक बज के तीस मिनट हो रहे हैं, डेढ़ बज रहा है। यहां से आप बटन दबा के टाइम सेट भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से गाइस, ये देखो, है ना। और अगर आप इसको यहां से ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको गेम देखने को मिलता है। और गेम खेलने के लिए यहां पर लीवर लगा हुआ है, लीवर को खींचेंगे तो कुछ इस तरह से इसके अंदर आप गेम खेल सकते हैं गाइस, ये देखो, है ना। आपको इसके अंदर इक्वल नंबर लाने होते हैं, जैसे कि सेवन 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 है, जितनी बार आप लीवर घुमाओगे उतनी बार अलग कैरेक्टर आएंगे, आपको इक्वल नंबर लाने हैं और जो भी इक्वल नंबर ले आएगा वो जीत जाएगा गाइस। ये देखो, ये देखो, है ना, बहुत ही प्यारी वॉच है। और हाथ में पहनने पे गाइस ये कुछ ऐसी दिखाई देगी, जो इसका आयरन मैन का पैटर्न है ना, ये देखने में बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास यहाँ पर एक मैजिक कप, ये देखो, है ना, यहाँ पे लिखा है मैजिक कप। देखो यहां से इसको ओपन करेंगे तो गाइस अंदर से कुछ ऐसा दिखाई देता है और उसको उल्टा कर देंगे तो गाइस ये बन जाता है ग्लास। ये देखो, जिसके अंदर आप चाय, दूध, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक कुछ भी पी सकते हैं। और गाइस इसका ढक्कन नीचे गिर गया, ये देखो ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। और जब इसको यूज कर लोगे तो ऐसे आप इसको बंद कर सकते हो और जेब में रख के कहीं पर भी ले जा सकते हो। और ऐसे ओपन करने के बाद आपको इसको ऐसे उल्टा करना है और गाइस ये देखो ये बन गया ग्लास, है ना, कितना अमेजिंग, बहुत ही प्यारा आइटम है। और इसके बाद गाइस हमारे पास एक प्यारा सा कुछ इस तरह का मेटल क्वालिटी का एक कार सेट, जो कि देखने में कार जैसा, बट गाइस ये है एक ज्योमेट्री बॉक्स, मेटल का ज्योमेट्री बॉक्स है। यहाँ पे एमसी क्वीन कार वाले डिजाइन में आता है। इसको ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो यहाँ पे आपको इसके अंदर सामान भी देखने मिलता है। देखो शार्पनर, इरेजर, स्केल और पेंसिल। और यहाँ से इसको हटाएंगे तो गाइस ये देखो यहाँ पर ट्रे लगी है, वन से नाइन तक टेबल लिखा हुआ है। और इसके नीचे भी आपको स्पेस देखने को मिलता है जिसके अंदर आप काफी सारा सामान रख सकते हैं, है ना। और यहां से बंद कर देंगे तो गाइस ये ओवरऑल कुछ ऐसा दिखाई देता है, देखने में कार जैसा, बट गाइस ये एक ज्योमेट्री बॉक्स है। और हमारे पास यहाँ पे एक प्यारा सा Stationery सेट है, जो कि गाइस एक स्पाइडर मैन वाला पेंसिल सेट, जो कि नटराज कंपनी की तरफ से आता है। इसको ओपन करते हैं, इसके अंदर जितनी भी पेंसिल है ना सारी की सारी स्पाइडर मैन वाले पैटर्न में होगी गाइस, ये देखो। और इसके अंदर में शार्पनर, इरेजर भी देखने मिलती है गाइस, ये देखो यहाँ पर एक शार्पनर है, एक प्यारी सी इरेजर है, है ना। और जितनी भी पेंसिल है सभी के ऊपर स्पाइडरमैन का पैटर्न बना हुआ है, ये देखो, है ना। स्टूडेंट जिनको स्पाइडरमैन पसंद है वो ये पेंसिल बॉक्स यूज कर सकते हैं। और इसके बाद गाइस मैं आपको दिखाता हूं, हमारे पास है यहाँ पर एक प्यारा सा, इसको पहले मैं साइड कर लेता हूं। हमारे पास यहाँ पर एक प्यारा सा बबल मशीन गन, जिससे आप काफी सारे बबल्स बना सकते हैं। देखो कुछ इस तरह की बबल मशीन गन है जो कि काफी प्यारा टॉय है। यहाँ पे हमें इसके अंदर बैटरी डालनी पड़ती है, तो बैटरी मैंने ऑलरेडी इसके अंदर डाल रखी है, है ना। और इसके बाकी चीजें भी मैं आपको दिखाता हूं कि क्या क्या हमें इसके साथ देखने मिलता है। देखो यहाँ पर बटन है, ये रहा हैंडल पे, यहाँ पे बटन है, बटन दबाते गाइस ये देखो इसके अंदर से बहुत तेज साउंड आता है, है ना, जिससे आप बबल्स बना सकते हैं। और बबल बनाने के लिए गाइस ये पूरा बॉक्स हमें देखने मिलता है। इसको ना गैटलिंग इलेक्ट्रिक Bubble Gun कहा जाता है, देखो, है ना, यहाँ पर ऐसी Bubble Gun है और ऐसे इसको यूज करेंगे, पूरे फंक्शंस इसके ऊपर दे रखे हैं। और जो इसके अंदर सामान आपको देखने मिलता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। बॉक्स को हम रख लेते हैं साइड में। एक तो हमें इसके अंदर ट्रे देखने मिलती है और एक देखो साबुन के पाने वाली एक बोतल देखने मिलती है। इसके अंदर ना सर्फ होता है, है ना, लिक्विड होता है, जिसको आपको ट्रे के अंदर डालना है यहाँ पर। और अब आप बबल्स बना सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूं कैसे, है ना। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, बहुत ही प्यारा, बहुत ही अमेजिंग टाइप का ये टॉय है। ये देखो, ये है बबल मशीन गन। यहाँ पे मैंने इसके अंदर डिप किया और गाइस ये देखो कुछ इस तरह से आप इसके अंदर बबल बना सकते हैं। और कितने सारे बबल बनते हैं ये भी आप देख सकते हैं, है ना। ये देखो मैं आपको दोबारा यूज करके दिखाता हूं। यहां से मैंने इसको डिप किया और गाइस ये देखो कुछ इस तरह से आप इसके अंदर से नॉन स्टॉप बबल बना सकते हैं, है ना। ये आपको टू हंड्रेड रुपीज के आसपास मिल जाएगी और टू हंड्रेड रुपीज के हिसाब से गाइस ये देखो कितने सारे बबल्स इसके अंदर से आप बना सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग होते हैं गाइस ये देखो, है ना। अगर आप स्टूडेंट हैं और आपको ऐसे टॉय मशीन यूज करना पसंद है तो गाइस ये चीज आपके बहुत ज्यादा काम आने वाली है। और लास्ट आइटम मैं आपको दिखाता हूं इस वीडियो का, हमारे पास है यहाँ पर एक प्यारा सा Stationery सेट जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है, जो कि आप अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट में भी दे सकते हैं। इसको मैंने यहां से ओपन किया, इसके अंदर आपको काफी सारे सामान देखने मिलेगा, मैं आपको दिखा देता हूं वन बाय वन। ये देखो सबसे पहले हमें इसके अंदर यहाँ पे एक ये देखो वैक्स क्रियोन्स कलर की एक डिब्बी देखने मिलती है। यहाँ पर एक शार्पनर, एक इरेजर, दो पेंसिल और एक प्यारा सा स्केल देखने को मिलता है गाइस। ये देखो, है ना, स्केल की क्वालिटी बहुत अच्छी है। और सेम इसी में गाइस ये देखो एमसी क्वीन वाला बहुत ही प्यारा हमें ज्योमेट्री बॉक्स भी देखने को मिलता है। ये देखो, है ना, जो कि मेटल का ज्योमेट्री बॉक्स है, इसके अंदर आप काफी सारा सामान रख सकते हैं। और गाइस आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के टॉय दिखाए हैं जो कि काफी ज्यादा मजेदार थे। अगर आपको इतने सारे टॉय में एक भी टॉय पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। सो गाइस मिलते हैं वीडियो में अमेजिंग अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye guys.